Hello future doctors, welcome to ATP star the super learning platform में आपके साथ आपका अपना अजय गौतम। दिल से दिल तक की सीरीज में बच्चों आज हम लेकर आ रहे हैं conducting system of heart. Okay, और कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ हार्ट में हम पढ़ेंगे SA node, AV node, AV bundle, Purkinje fibres. पढ़ेंगे उन सब सवालों के जवाब जो आपके दिल में हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपके सारे क्वेश्चंस क्लियर हो जाएं तो प्लीज वीडियो को अंत तक देखें और लाइक और शेयर जरूर करें। बच्चों कमेंट्स करते रहा करें, यही क्या है हमारा रियल मोटिवेशन है, यही हमारे प्रेरणा स्रोत हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन जो किस पर है, कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ हार्ट। देखिए बच्चों, कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ हार्ट को समझने के लिए हमें डायग्राम बनाना पड़ेगा और उसी डायग्राम में अगर अपन कंडक्टिंग सिस्टम पढ़ेंगे तो I hope आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा उसी यूनिक स्टाइल के साथ। ओके बच्चों, तो यही याद होगा, अभी याद होगा और दिमाग तो लगाना ही नहीं है। देखिए मेरे साथ स्टार्ट कीजिए कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ हार्ट। देखिए बच्चों, सबसे पहले हमने स्टार्ट किया, हमने कहा ये हमने एट्रिया बना लिए, ओके, और एट्रिया बनाने के साथ ही हमने ये वेंट्रिकल बना लिया। डन बच्चों, अब हमें इसकी वेना केवा, आर्टरीज और जो सिस्टम सर्कुलेटरी बनाना है, इसका इसके पहले वाले वीडियो में सब बता चुका हूं, तो प्लीज अगर किसी ने वो नहीं देखा है तो एक बार उसे जाकर आप देख लें, है ना बच्चों। अब हमने कहा ये हो गया। यहां पर अगर अपन बात करें मेरे प्यारे बच्चों तो दो चीज देखना, मैं चौक ले लेता हूं। हमने कहा कि ये जो है आपका, ये क्या है आपका, ये है आपका इंटर ओरिकुलर सेप्टम, और ये क्या है आपका इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, और ये क्या है आपका एवी सेप्टम जिसे कोरोनरी सल्कस कहा जाता है। Is that clear? अब बात करते हैं कंडक्टिंग सिस्टम की। कंडक्टिंग सिस्टम हमारा बना हुआ किस किस से है? SA node, AV node, AV bundle और बताओ परकिंजे फाइबर्स। तो आइए डिस्कस करते हैं कौन कहां कहां पर होता है। सबसे पहले जैसे ही हम स्टार्ट करेंगे तो बात होती है कहां की, बात होती है एट्रिया की। किसकी बात होती है बेटा? एट्रिया की। और एट्रिया में सबसे पहले जिसे हम कहते हैं पेसमेकर, वो पाया जाता है हमारा कहां पर? Upper right corner of right atrium. और नाम क्या है मेरे प्यारे बच्चों उसका? नाम है उसका एस ए नोड। कैसा है नाम, क्या है उसका? S A node. ये जो नजर आ रहा है आपको, इसे बच्चों क्या कहा जाता है? S A node. क्या कहा जाता है? S A node. क्या है ये? S A node. जो एस ए नोड है आपका, जिसे हमने कहा एस ए नोड, इसको क्या कहते हैं हम? Pacemaker of heart.
क्या कहा जाता है इसको? पेस मेकर ऑफ हार्ट। सबसे पहली बात आती है कि हम इसकी पोजीशन की बात करते हैं कि पोजीशन क्या है इसकी, है ना। यहां से क्वेश्चंस भी डायरेक्ट आ जाते हैं। पोजीशन क्या है? अपर राइट कॉर्नर, देखिए ऑफ राइट एट्रिया। तो क्या है? हमने कहा पोजीशन क्या है बच्चों इसकी? हमने कहा अपर राइट कॉर्नर। किसकी बात कर रहे हैं? Upper right corner of right atria, of right atria. Okay बच्चों, क्लियर बात। Upper right corner of right atria, पहला क्वेश्चन पोजीशन। दूसरी बात करी हमने, हमने कहा इसका फंक्शन क्या है? बताइए बेटा, फंक्शन क्या होता है ऐसे नोड का? जब अपन इसके फंक्शन की बात करते हैं तो हमें नाम याद आता है कि इसको पेस मेकर कहा जाता है। Pacemaker of heart is SA node. SA node की अगर आप फुल फॉर्म की बात करेंगे तो फुल फॉर्म क्या है इसकी, कोई बताएगा मुझे? साई, बताओ। हमने कहा एसए नोड, हमने कहा साइनो एट्रियल नोड। क्या है बेटा ये? Sino atrial node, sino auricular node. जब इस साइनो एट्रियल नोड की बात आती है और इसकी पोजीशन की बात आती है, इसके फंक्शन की बात आती है, तो फंक्शन क्या है? Generate maximum impulse. क्या काम करता है? मैक्सिमम इंपल्स को जनरेट करता है, और मैक्सिमम इंपल्स को यह जनरेट करता है मेरे प्यारे बच्चों, इसीलिए इसको क्या कहा हमने? Pacemaker of heart. Approx कितना, वैल्यू कितनी है? 70 से 75 पर मिनट। यस या नो? कितना है? 70 से 75 पर मिनट। आपको अच्छी तरह पता होगा कि हमारे दिल की जो धड़कन है उसे शुरुआत भी कौन करता है? ऐसे नोड। तो हमने लिखा इनिशिएट हार्ट बीट, यस या नो। तो ये जो सारे पॉइंट्स हैं ये देखिए हम डायग्राम में ही पढ़ रहे हैं, और ये किसके फंक्शन है हमारे? एस ए नोड के। क्लियर बात? तो ये क्या हुआ हमारा एस ए नोड। सबसे पहले हमने पढ़ा position upper right corner of right atria. हमने कहा फंक्शन क्या है? जनरेट मैक्सिमम इंपल्स। कहते क्या है? पेसमेकर इनिशिएट करता है किसको? हार्ट बीट को। फुल फॉर्म क्या है? Sinoatrial node. और बच्चों ये तो याद ही होगा कि इसे डिस्कवर किसने किया था, हालांकि इतना पूछा नहीं जाता है, केथ एंड फ्लेक ने। याद रखना डिस्कवर्ड बाय, अगर आ जाए तो discovered by Keith and Flack. Done बच्चों, तो ये तो हो गया हमारा एसए नोड। क्या हो गया? एसए नोड। एसए नोड के नीचे जैसे ही आप राइट एट्रियम के लोअर लेफ्ट कॉर्नर पर जाओगे, ये क्या है आपका? लोअर लेफ्ट कॉर्नर। क्या है बेटा ये? Lower left corner. तो इस लोअर लेफ्ट कॉर्नर पर मिलेगा आपको ए वी नोड। क्या मिलेगा? एवी नोड। क्या मिलेगा? एवी नोड। क्या मिलेगा? एवी नोड। हमने इसे कहा क्या? एवी नोड। और एवी नोड जो है उसका फुल फॉर्म क्या है, कौन बताएगा? एट्रियो वेंट्रिकुलर नोड। क्या है बेटा? हमने कहा atrio ventricular node, okay, AV node. ठीक बच्चों, जब अपन एवी नोड की बात करेंगे तो बात करेंगे सबसे पहले इसकी पोजीशन की। कोई बताएगा मुझे कि एवी नोड की पोजीशन कहां है? एवी नोड की पोजीशन कहां नजर आ रही है? Lower left corner. But right atria या लेफ्ट एट्रिया? राइट या लेफ्ट? राइट या लेफ्ट? राइट एट्रिया। तो हमने पोजीशन की बात की, हमने कहा lower left corner, lower left corner of right atria. Done बच्चों, क्लियर बच्चों? बोलिए सबसे पहले क्या पढ़ा? SA node, sino atrial node, sino auricular node, उसकी पोजीशन क्या है? Right upper corner of right atria. इसकी क्या है? राइट एट्रिया है, लेकिन कॉर्नर कौन सा है? Lower left corner. डन बच्चों, यहां तक बोलिए कोई दिक्कत? ठीक है सर कि अब एवी नोड क्या काम करता है, फंक्शन की भी तो बात करेंगे। जैसे उसके फंक्शन की बात करी, ये भी क्या करता है? इंपल्स को जनरेट करता है, लेकिन क्या जनरेट इंपल्स, लेकिन बेटा कितना, वैल्यू कितनी, बताओ फटाफट जवाब दो। देखिए हमने कहा कितना, अबाउट कितना था, यहां कितना है 70 टू 75 पर मिनट, यहां कितना होता है 40 पर मिनट। तो याद रहेगा ये कितना इंपल्स कर रहा है जनरेट, 40 पर मिनट। ऐसे नोड कितना कर रहा था 70 टू 75, उसको क्या कहते हैं? पेसमेकर। इसको क्या कहते हैं? अरे इसको क्या कहते हैं? Reserve pacemaker of heart. क्या कहा जाता है? Reserve pacemaker of heart. तो सबसे पहले हमने किसको पढ़ा? एस ए नोड को। किसको पढ़ा? S A node, sino atrial node. दूसरा कौन सा पढ़ा? एवी नोड, एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड। और इनके बीच का जो कनेक्शन है, इनके बीच का जो न्यूरोमस्कुलर कनेक्शन है मेरे दोस्त, उस न्यूरोमस्कुलर कनेक्शन को क्या कहा जाता है बताओ? उस न्यूरोमस्कुलर कनेक्शन को कहा जाता है इंटरनोडल पाथवे। नाम क्या है? Internodal pathway.
चलिए, हमने कहा ये क्या है? इंटरनोडल पाथवे। ये है क्या? हमने कहा एक तरह से इंटरनोडल पाथवे कनेक्शन है एसए नोड और एवी नोड के बीच में। हमने कहा न्यूरोमस्कुलर कनेक्शन है क्या ये? न्यूरोमस्कुलर कनेक्शन क्या है बेटा ये? न्यूरोमस्कुलर कनेक्शन है किनके बीच में? एसए नोड और एवी नोड के बीच में, यानी कि कनेक्ट करता है एसए नोड को एवी नोड से। और इसका डिस्कवर करने वाला साइंटिस्ट था गोल्डमैन। कौन था? गोल्डमैन। डन बच्चों, क्लियर बात, डन डना डन डन। अब देखिए, हमने कहा एसए नोड हो गया, इंटरनोडल पाथवे हो गया, एवी नोड हो गया। अब ध्यान से सुनना, इसी एवी नोड के नीचे मसल्स का एक बंडल पाया जाता है, जिस बंडल को कहा जाता है एवी बंडल। ये इस बंडल को बच्चों क्या कह दिया हमने? इस बंडल को हम कहते हैं एवी बंडल। इस बंडल को हम कहते हैं बंडल ऑफ हिज. तो हमने इसे क्या नाम दिया? हमने कहा एवी बंडल। क्या कहा? एवी बंडल। ठीक है, एवी बंडल की मैंने बात करी, हमने कहा एवी बंडल क्या है? एट्रिया और वेंट्रिकुलर की जो मसल्स है उसके बीच में जो कनेक्शन है उसे ही कनेक्शन को क्या कहा? Connection between atria and ventricular muscles या मस्कुलेचर। ओके प्यारे बच्चों, दोनों के बीच में किसका काम कर रहा है? कनेक्शन का काम कर रहा है। और नाम क्या है? एवी बंडल, एट्रियोवेंट्रिकुलर बंडल। और इसी का एक और नाम है बंडल ऑफ हिज. क्या है? बंडल ऑफ हिज. कहां पाया जाता है? Near AV septum. पोजीशन क्या है मेरे दोस्त? पोजीशन है नियर एवी सेप्टम। किसके बीच में है? एवी सेप्टम के बीच में। अगर पोजीशन के हिसाब से पूछे तो फिर से ध्यान देना, ये क्या है? Near AV septum. ऐसे नोड कहां पाया जाता है? Opening of superior vena cava. यहीं पर सुपीरियर वेना कावा की ओपनिंग होती है, उसी के जस्ट पास में क्या पाया जाता है? ऐसे नोड। ध्यान देना, क्या पाया जाता है? ऐसे नोड। ये क्या हो गया? एवी नोड। ये क्या हो गया? एवी बंडल। ओके, जब एवी बंडल हो गया या बंडल ऑफ हिज हो गया, यानी कि इंपल्स इसके बाद इस पर ट्रांसफर हो जाएगी, अभी पाथवे भी बता देंगे। अब यहां से क्या स्टार्ट हो जाएंगे? वेंट्रिकल। ये वेंट्रिकल आ गए आपके, सपोज करो आप, ये वेंट्रिकल है, है ना।
अब हम ये भी जानते हैं प्यारे बच्चों कि ये तो ट्राइकस्पिड है और ये बाइकस्पिड है। अगर ये पढ़ना है तो इससे पहले वाले मेरे वीडियो देख लें, मैंने उसमें पूरी स्ट्रक्चर समझा रखी है। मैं यहां केवल किसकी बात करूंगा, Conducting सिस्टम की। तो देखो बच्चों, जैसे ही ये नीचे की ओर आते हैं, ये नीचे की ओर आया, ठीक है, ये नीचे की ओर जैसे ही आते हैं तो ये यहां पर राइट और लेफ्ट ब्रांच में डिवाइड हो जाते हैं। किसमें डिवाइड हो गए? राइट और लेफ्ट ब्रांच में। ये है राइट ब्रांच और वो है लेफ्ट ब्रांच, और ये क्या है आपकी लेफ्ट। और ये इसके बाद छोटे-छोटे फाइबर्स में डिवाइड हो जाते हैं और उन फाइबर्स को बच्चों क्या कहा जाता है? परकिंजे फाइबर्स। क्या कहा जाता है उनको? परकिंजे फाइबर्स। ये लो बच्चों, क्या कहा? परकिंजे फाइबर्स। तो बच्चों किसमें डिवाइड हुआ? परकिंजे फाइबर्स में। डन बच्चों यहां तक, यानी कि यहां से इंपल्स स्टार्ट हुई, बीच में क्या आ गया? इंटरनोडल पाथवे, फिर क्या आ गया? एवी नोड, फिर क्या आ गया? एवी बंडल, फिर क्या आई? राइट ब्रांच, लेफ्ट ब्रांच, फिर क्या आ गए? परकिंजे फाइबर्स। अच्छा, एक क्वेश्चन पूछता हूं मैं आपसे, परकिंजे फाइबर्स तो पाए जाते हैं आपके वेंट्रिकल की वाल में, लेकिन परकिंजे सेल्स कहां पाई जाती है? इसका जवाब मुझे चाहिए, आप कमेंट्स में इसका आंसर प्लीज दें, क्योंकि अगर आपके कमेंट, अगर आपने कमेंट्स में आंसर दिया तो मैं इसको अगले वीडियो में बहुत अच्छे से और एक्सप्लेन करूंगा। मेरा क्वेश्चन है, परकिंजे फाइबर्स हार्ट में पाए जाते हैं, लेकिन परकिंजे सेल्स कहां पाई जाती है, हमारी बॉडी के किस ऑर्गन में पाई जाती है? ओके बच्चों, अच्छा इसके सीक्वेंस क्या होगा? सबसे पहले क्या आएगा? एसए नोड, फिर क्या आएगा? इंटरनोडल पाथवे, फिर क्या आएगा? एवी नोड, फिर क्या आएगा? एवी बंडल, फिर क्या आएंगे? परकिंजे फाइबर्स। तो ओके बच्चों, I hope आपको आज का वीडियो समझ में भी आया होगा, मजा भी आया होगा, और बने रहिए मेरे साथ, आपको अच्छा से अच्छा पढ़ाने की कोशिश जारी रहेगी। आप कमेंट्स करना ना भूलें, और अलविदा मेरे दोस्त, थैंक यू सो मच।